हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो कैसे हो आप सभी लोग? बच्चों उम्मीद करते हैं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे और अपनी अपनी पढ़ाई में पूरी तरीके से व्यस्त होंगे। मैं मनमोहित आपका हिंदी अध्यापक Doubtnut के इस बेहतरीन प्लेटफॉर्म पर सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत welcome करता हूं, स्वागत करता हूं। तो बच्चों आ जाइए फटाफट से, हमने नया अध्याय आरंभ कर चुके हैं हम दिगंत भाग दो यानी Bihar Board, और अगला अध्याय जो है वो o sadanira, जिसके लेखक हैं जगदीश चंद्र माथुर। तो क्या है इस पाठ के अंदर, कवि जो लेखक जो है वो क्या कहना चाहता है, क्या बतलाना चाहता है, क्या मैसेज देना चाहता है, तो आइए इस अध्याय के माध्यम से जानते हैं। और सबसे पहले ये देखते हैं कि भाई आज हम करने क्या वाले हैं, यानी कि पढ़ाई क्या करेंगे इस पाठ के अंदर, किन किन चीज़ों पर हम फोकस करेंगे। तो पहले तो लेखक का जीवन परिचय, क्लियर। सबसे पहले लेखक का जीवन परिचय, लेखक, लेखिका, कवि और कवित्री, इनका जीवन परिचय आपको आना चाहिए, क्योंकि 100% यानी 100% एक जीवनी जो है वो एग्ज़ाम में पूछ ली जाती है। क्लियर हो गया। अब जीवनी में क्या आता है, लेखक का जन्म कहाँ हुआ था, कवि, कवित्री, लेखक, लेखिका, इनका जन्म, इनका मृत्यु, आ, इनकी शिक्षा कहाँ तक हुई, इन्होंने कौन-कौन सी रचनाएं, कौन-कौन सी कृतियाँ लिखी, साथ ही साथ आ, इनको कौन-कौन से सम्मान, कौन-कौन से पुरस्कार, इनकी माता का नाम, पिता का नाम, साहित्यिक योगदान, ये सब जीवन परिचय के अंदर आ जाता है। और ये उतना ही जरूरी होता है जितना जरूरी आपका पाठ होता है। क्लियर हो गया। साथ साथ हम करेंगे पाठ का सारांश, और इस सारांश में जानेंगे कि भाई किस तरीके से एक नदी, नदी को प्रतिबिंब रखकर आ, एक तरीके के मानवीकरण आ, जो है प्रकृति के साथ सामंजस्य बिठाकर जो एक लेखक ने आ, एक गणना करी है और एक मार्मिक जो दृश्य दर्शाया गया है, उसी तरीके से किस तरीके से जीवन निर्वाह हो रहा है, वहाँ के कल्चर, वहाँ की संस्कृति, वहाँ की सभ्यता के बारे में, तो हम इस सारांश में इस पाठ के बारे में जानेंगे। साथ ही साथ कुछ प्रश्न और उत्तर भी करेंगे जो आपके पाठ के पाठ के अंदर दिए गए हैं। क्लियर है, इस पाठ से आधारित, क्लियर है, पाठ से संबंधित। चलो भाई आगे बढ़ें, चलो आगे बढ़ें। इससे पहले आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट कि भाई फटाफट से पेन कॉपी के साथ बैठो ताकि भाई आपको notes बनाने का मौका मिले। notes आपकी परीक्षा में बड़े काम आते हैं। ये छोटे-छोटे notes ही होते हैं जो आपको अच्छे अंक अर्जित करवाने में बड़ी ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। क्लियर।
आपको कहीं भी किसी से आ, कोई notes मांगने की आवश्यकता नहीं है। जो टीचर पढ़ा रहा है आप फटाफट बैठिए, छोटे छोटे नोट बनाइए और साथ ही साथ लिखने से स्पीड अच्छी होती है आपकी, लिखावट में सुंदरता आती है। और स्पीड नहीं होने की वजह से क्या होता है, आपके एग्जाम में दो क्वेश्चन छूट जाते हैं। अब जब दो क्वेश्चन छूट जाएंगे तो अगर आप 95 प्लस पाने का जो सपना आपके मन में है वो टूट जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई सबसे पहला काम तो ये है कि आपको पूरे प्रश्न करने हैं। समय से पहले प्रश्न तभी कर पाओगे सही सही जब आपकी स्पीड होगी। क्लियर हो गया? आपके आते हुए भी जब आप छोड़ कर आते हो, इसका मूल कारण जो है समस्या का वो है आपकी स्पीड का ना होना। तो आइए फटाफट से स्पीड पे काम करिए, क्योंकि ये आगे चलकर आपको कई सारी परेशानियों से निजात दिलाना आ, दिलाएगी। जैसे कि मान लो कंपटीशन की तैयारी है, बड़ी एग्ज़ाम के अंदर जब आप जाओगे तो वही बड़ा लिखना पड़ता है, और आज अभी आपने ये आदत नहीं डाली तो आगे चलकर आपको अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। क्लियर हो गया? यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई? चलो भाई, दूसरा काम करना है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो। क्लियर भाई, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका बेनिफिट हो सके। कहते नहीं कर भला तो भाई हो भला। चलो भाई आ जाते हैं जीवनी पर। सबसे पहले लेखक की जीवनी, जी हाँ, जीवन परिचय। तो प्रतिभाशाली लेखक, नाटककार और संस्कृतिकर्मी जगदीश चंद्र माथुर का जन्म 16 जुलाई सन 1917 को शाहजहांपुर उत्तर प्रदेश में हुआ था। यहाँ से दो तीन क्वेश्चन निकलते हैं ऑब्जेक्टिव। कैसे, कहाँ हुआ था इनका जन्म? इनका जन्म शाह शाहजहांपुर में हुआ था। शाहजहां कहाँ है? उत्तर प्रदेश में स्थित है। कब हुआ था? 16 जुलाई 1917 को हुआ था। जन्म का वर्ष, मृत्यु का वर्ष आपको याद रखना है हर लेखक का। क्लियर है? गद्यांश पढ़ रहे हो तो लेखक लेखिका का, और पद्यांश पढ़ रहे हो तो कवि और कवित्री का। क्लियर है? हंड्रेड परसेंट जन्म के बारे में पूछ लिया जाएगा। जीवनी के अलावा भी आपसे लघु उत्तरीय प्रश्न में, ऑब्जेक्टिव प्रश्न में आपसे कभी न कभी कहीं न कहीं किसी न किसी लेखक के बारे में पूछ ही लिया जाएगा। तो आपको पता होना चाहिए आपका लेखक, इनका जन्म कब हुआ था और इनकी मृत्यु कब हुई। क्लियर? तो प्रतिभाशाली लेखक, ये एक नाटककार थे और संस्कृतिकर्मी थे। संस्कृति से बड़ा प्यार था, लगाव था। क्लियर? और प्राकृतिक चीज़ों को मानव के साथ जो है सामंजस्य बिठाकर इसका वर्णन जो है वो एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से करते थे और छायावादी कवि का एक उदाहरण जो है बहुत अच्छी तरीके से पेश करते थे। क्लियर? और इन्होंने उच्च शिक्षा प्राप्त करने के बाद इलाहाबाद विश्वविद्यालय से अंग्रेजी विषय में एमए किया था। क्या किया था? अंग्रेजी विषय में इन्होंने एमए किया था। और इसके बाद सन 1941 में आईसीएस की इन्होंने परीक्षा उत्तीर्ण की और ये प्रशिक्षण के लिए अमेरिका गए।
और बाद में बिहार के शिक्षा सचिव नियुक्त किए गए। शिक्षा सचिव के पद पर भी ये इनकी नियुक्ति हुई और इन्होंने 1944 में बिहार के सुप्रसिद्ध सांस्कृतिक उत्सव वैशाली महोत्सव, यानी कि बिहार का एक सांस्कृतिक उत्सव मनाया जाता है वैशाली महोत्सव के नाम से, क्लियर है, उसका इन्होंने बीजारोपण किया। ये ऑल इंडिया रेडियो में महानिदेशक भी रहे थे। क्लियर, उस वक्त रेडियो का जमाना था। नमस्कार, ये आकाशवाणी के केंद्र से बोल रहे हैं, ये ऑल इंडिया रेडियो है। अब आप समाचार सुनिए या फिर गज़ल सुनिए, भजन सुनिए, इस तरीके से। तो रेडियो का बड़ा बोलबाला था। तो उसी ऑल इंडिया रेडियो के अंदर ये महानिदेशक के पद पर रहे और इन्होंने सूचना और प्रसारण मंत्रालय में हिंदी सलाहकार के पद पर भी कार्य किया। सूचना और प्रसारण मंत्रालय में ये हिंदी सलाहकार रहे। यह हार्वर्ड विश्वविद्यालय, हार्वर्ड विश्वविद्यालय यानी कि एक सपना होता है, लोगों का एक सपना होता है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ने का। तो इस हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर ये विजिटिंग फेलो रहने के अतिरिक्त अन्य कई महत्वपूर्ण कार्यों से जुड़े रहे और अपने उल्लेखनीय कार्यों के लिए इन्हें कई पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है, जिनमें से विद्या वारिधि की उपाधि, कालिदास अवार्ड और विद्या बिहार राजभाषा पुरस्कार जो है इनमें से प्रमुख है। क्लियर। 14 मई सन 1978 को इनका हो गया निधन। ये 14 मई सन 1978, ये याद रखना, ये इनकी मृत्यु हुई, पूछ लिया जाएगा। क्लियर, इनकी मृत्यु कब हुई तो आपने मृत्यु का वर्ष याद रखना है। क्लियर। रचनाएं और कृतियां, तो रचनाएं प्रमुख रूप से अगर बात करी जाए जगदीश चंद्र माथुर की, तो जगदीश चंद्र माथुर जी की प्रमुख रचनाएं निम्नलिखित हैं। कौन कौन सी हैं भाई? सन 1936 में प्रथम एकांकी मेरी बांसुरी। क्लियर है, क्या आया? मेरी बांसुरी का मंचन व सरस्वती में प्रकाशन और 5 एकांकी नाटकों का संग्रह भोर का तारा, ये सन 1946 में प्रकाशित हुआ। क्लियर है, कब हुआ? 1946 में भोर का तारा। ये क्या था? 5 एकांकी नाटकों का एक संग्रह था। सरस्वती में प्रकाशन हुआ है किसका? बांसुरी का। क्लियर है, बांसुरी का इन्होंने मंचन किया था। अब इसके बाद इसके अतिरिक्त ओ मेरे सपने, ये 1950 में, ओ मेरे सपने मेरे श्रेष्ठ रंग एकांकी है ना, कोणार्क 1951 में, बंदी 1954 में, शारदिया उन्नीस सौ उनसठ में, पहला राजा ये उन्नीस सौ उनहत्तर में, दशरथ नंदन ये 1974 में और कुंवर सिंह की टेक उन्नीस सौ चौवन में, गगन सवारी उन्नीस सौ अट्ठावन में है ना। इसके अलावा दो कठपुतली ये एक नाटक।
क्लियर हो गया। ये प्रमुख रचनाएं हैं और इन रचनाओं के बारे में आपसे पूछ लिया जाएगा, सब्जेक्टिव क्वेश्चन के रूप में पूछ लिया जाएगा कि बताइए इनकी कौन-कौन सी रचनाएं हैं। ऑब्जेक्टिव के रूप में भी पूछ लिया जाएगा, तो याद रखिए कौन सी रचना कब प्रकाशित हुई है, सन ईस्वी के साथ आपको यहाँ बताया जा रहा है। आप इसको याद कीजिए, जो आपकी परीक्षा में बड़े काम आने वाला है। दस तस्वीरें और जिन्होंने जीना जाना में रेखा चित्र और संस्मरण है। क्या है ये? रेखा चित्र और संस्मरण। परंपराशील नाट्य उन्नीस सौ साठ उनकी समीक्षा दृष्टि का परिचायक है और बहुजन संप्रेषण के माध्यम से जनसंचार पर लिखी विशिष्ट पुस्तक है और बोलते क्षण ये एक निबंध संग्रह है। क्लियर। बात साहित्यिक विशेषताओं की अगर करी जाए, साहित्यिक विशेषताएं यानी कि जगदीश चंद्र माथुर एक प्रतिभाशाली लेखक, एक लेखक के तौर पे, एक नाटककार के तौर पे, क्लियर, और एक कुशल प्रशासक के तौर पे जाने जाते हैं। क्लियर है। वे साहित्य के क्षेत्र में बिहार की विशिष्ट प्रतिभा के रूप में जाने जाते हैं, बिहार की अनमोल धरोहर कहा जाता है इनको। क्लियर। साहित्य में अपना एक आ, उच्च स्थान रखते हैं और बिहार के रत्नों में से इनको भी माना जाता है। क्लियर है। नाटक के शास्त्रीय तथा लोक रूप उनके आकर्षण का केंद्र रहे हैं। उनके नाट्य लेखन में रंगमंच की कल्पनाशील सक्रिय चेतना समाहित है, अर्थात इनकी नाट्य कृतियां मंचन तथा अभिनेता की दृष्टि से सफल मानी जाती हैं। एक अभिनय, आप नाटक का मंचन कर रहे हैं तो अभिनेता की दृष्टि से अगर आप देखोगे तो सफल मंचन इनका माना जाता है और उनके साहित्य में कहीं भी संकीर्णता नहीं आई है, बोझिलता नहीं आई है। क्लियर है। आपको लगेगा नहीं कि ये बोरियत महसूस नहीं होगी, बिल्कुल। अपितु तो उनके लेखन में एक उदार दृष्टिकोण प्रकट होता है, गंभीरता झलकती है, सौंदर्य प्रियता, प्रियता और लालित्य बोध इनकी अभिरुचि के अंग थे और वे रचना में एक सुव्यवस्था, सुरुचि और कलात्मकता को आवश्यक मानते थे। क्लियर है। और इसका ध्यान उन्होंने अपनी समस्त रचनाओं में रखा है। क्लियर है। तो ये क्वालिटीज वाले जो हैं लेखकों में इनकी गिनती होती है, उच्च कोटि के लेखकों में इनकी गिनती होती है। क्लियर। तो पाठ का लेखक का जो परिचय है वो आपको पता होना चाहिए। एग्जाम के अंदर लिखने जीवनी जरूर आएगी। अब इसमें से बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन निकल के आ गए। जन्म का वर्ष हो गया, मृत्यु का वर्ष हो गया, कौन कौन सी रचनाएं हैं, कौन कौन सी कृतियाँ हैं, सम्मान हो गए, पुरस्कार हो गया, क्लियर हो गया। तो ये सब आपके इसके अंदर आ गया।
चलो आगे बढ़े, अब आ जाते हैं पाठ के सारांश पर। इस पाठ के अंदर आखिर जगदीश चंद्र माथुर ने क्या कहा है? तो भाई जगदीश चंद्र माथुर ओ सदानीरा शीर्षक निबंध के माध्यम से, यानी कि ओ सदानीरा किसके द्वारा लिखित है? ये जगदीश चंद्र माथुर के द्वारा लिखित है। इसके लेखक कौन है? जगदीश चंद्र माथुर। क्लियर है? और इस निबंध के माध्यम से, सदानीरा निबंध के, ओ सदानीरा निबंध के माध्यम से गंडक नदी को निमित्त बनाकर, यानी कि प्रतिबिंब बनाकर, उसको आदर्श बनाकर गंडक नदी को, क्लियर, उसके किनारे की संस्कृति और जीवन प्रवाह की अंतरंग यहाँ पर झांकी पेश की गई। क्लियर? गंडक नदी को इन्होंने क्या बनाया है? प्रतिबिंब बनाया है। और गंडक नदी के पास की संस्कृति, आसपास की जो संस्कृति है, वहाँ का जो जीवन है, किस तरीके से लोग अपना जीवन यापन करते हैं, क्लियर, उसकी एक अंतरंग झांकी पेश करती है, करता है ये निबंध, जो स्वयं गंडक नदी की तरह प्रभावित दिखलाई पड़ता है। जिस तरीके से गंडक नदी प्रवाहित हो रही है, बह रही है, उसी तरीके से इस संस्कृति का, सभ्यता का क्या हो रहा है, उसी नदी की तरह प्रवाह हो रहा है। क्लियर हो गया? उसी तरीके से गंडक नदी की तरह ये संस्कृति भी प्रवाहित होती नजर आ रही है। सर्वप्रथम चंपारण क्षेत्र की प्रकृति वातावरण का यहाँ पर वर्णन किया गया है। चंपारण की जो प्राकृतिक छवि है, प्रकृति का जो वातावरण है, उसका यहाँ पर वर्णन करते हुए कवि कह रहा है लेखक कि भाई उसकी एक एक अंग का मनोहारी अंकन किया गया है इसके अंदर प्रकृति का। क्लियर है? जैसे छायावादी कविताओं में प्रकृति का मानवीकरण देखा जा सकता है, उसी तरह निबंध में भी देखा जा सकता है। छायावादी कवि की क्या विशेषताएं होती हैं? एक छाया छायावादी जो लेखक होते हैं, कवि होते हैं, और उनकी एक विशेषता क्या होती है, जो मन के भाव जो होते हैं, अपने जो मन के भाव होते हैं वो प्रकृति के साथ सामंजस्य बिठाकर उनका वर्णन करते हैं। क्लियर है? तो प्राकृतिक चीज़ों को आ, आ, उसमें रखते हैं, केंद्र बिंदु में रखते हुए अपने मन के भावों को प्रकट करते हुए चलते हैं। क्लियर है? और कुछ इसी तरीके से गंडक नदी को प्रतिबिंब में रखते हुए, प्राकृतिक छटाओं को केंद्र बिंदु में रखते हुए संस्कृति और सभ्यताओं का यहाँ पर वर्णन करते हुए लेखक आगे की तरफ बढ़ रहा है। क्लियर है? चलो अब एक अंश देखिए, क्या जैसे बिहार के उत्तर पश्चिम कोण के चंपारण, इस क्षेत्र की भूमि पुरानी भी है और नवीन भी है। अब चंपारण क्षेत्र की संस्कृति का यहाँ वर्णन किया जा रहा है कि यहाँ की जो मिट्टी है, यहाँ की मिट्टी जो बहुत ही खुशबू जो है दार है, पुरानी है और नवीन भी है, दोनों ही है। हिमालय की तलहटी में जंगलों की गोदी से उतार कर मानव मानो शैशव सुलभ अंगों और मुस्कान वाली धरती को ठुमक ठुमक चलना सिखा रहा है। अब देखो यहाँ पर किस चीज़ का ठुमक ठुमक है ना, ठुमका कौन लगाता है? ठुमका इंसान लगाता है। नाचता गाता कौन है? इंसान ही तो नाचता है गाता है। मुस्कुराता कौन है? इंसान ही तो मुस्कुराता है, तो है ना मानवीकरण। क्लियर है। अब यहाँ प्रकृति के साथ जोड़ दिया गया है। क्लियर। गोद किसकी? भाई इंसान अपनी गोद में बच्चे को लेता है, यहाँ जंगल की गोद में बोल दिया गया, जंगल की गोद में उतारकर मानव मानव शैशव सुलभ अंगों और मुस्कान वाली धरती को, क्लियर है, धरती को हल्की मुस्कुरा रही है, मुस्कुराती हुई, क्लियर है, शैशव और सुलभ अंगों और मुस्कान वाली जो धरती है, इसको ठुमक ठुमक के चलना सिखा रहा हूँ इन धरती को। क्लियर। और इसके साथ माथुर संस्कृति के गर्त में जाकर आना उन्हें लगता है जैसे मान लो उन्मत्त यौवना वीरांगना हो जो प्रचंड नर्तन कर रही हो, यानी कि मानो यौवन से भरी हुई एक नृत्यांगना जो है वो ठुमक ठुमक कर अपना नृत्य प्रस्तुत कर रही है, प्रचंड नृत्य प्रस्तुत कर रही है, नाच रही है, गा रही है। क्लियर। ठुमक ठुमक कर मुस्कुराते हुए, खिलाते हुए। और उन्हें साठ बासठ की बाढ़ रामचरितमानस के क्रोध रूपी कैकेयी की तरह दिखलाई पड़ती है। क्लियर है, बात समझ में आ गई। जब बाढ़ आती है, बाढ़ आती है तो अपने आप में प्रचंड नुकसान करती है, गुस्से वाली। अब यहाँ पर क्या किया गया है, यहाँ पर अब यहाँ पर क्या किया गया है, यहाँ पर साठ बासठ की बाढ़ का जिक्र किया गया है। क्लियर है। और साठ बासठ की जब माँ बाढ़ है तो अपने क्रोध में क्या है, कई सारे घरों को बहा ले गई, तबाह कर ले गई, घर के घर नष्ट हो गए। क्लियर है। विनाशकारी जिसको बोलते हैं, विनाश लीला का जहाँ पर यापन किया गया है। तो वहाँ पर किसका, रामायण का, यानी रामचरितमानस में एक पात्र है, उनका नाम है केकई। तो केकई के क्रोध से इसकी तुलना कर दी गई। क्लियर है। केकई के क्रोध की तरह यहाँ दिखलाई पड़ती है मानो ये बाढ़। बताते हैं नदियों में बाढ़ आना मनुष्य के उच्छृंखलता के कारण है। यदि महाजन जो चंपारण से गंगा तट तक फैला हुआ था न कटता तो बाढ़ नहीं आती। इस बाढ़ को आने का कहीं ना कहीं कारण उन्होंने इंसान को माना है। क्लियर है। इंसान प्रकृति के साथ खिलवाड़ कर रहा है। आज क्या हो, क्या हो रहा है आज देखो, जंगलों को काटा जा रहा है, जंगलों को काटा जा रहा है, नदियों का जो जल है उसको उसका रुख जो है वो मोड़कर वहाँ पर पेड़ों को, पहाड़ों को काट काट कर काट काट कर क्या नगरों का निर्माण किया जा रहा है। आप सोच के देखिए, आप प्रकृति के साथ खेलोगे तो एक दिन प्रकृति भी आप प्रकोप दिखाएगी और उसी का परिणाम है कि आज जो प्राकृतिक आपदाएं हो रही हैं, ये जो प्राकृतिक आपदाएं हो रही हैं, जो प्रकृति अपना जिसको कहते हैं ना रौद्र रूप धारण करे हुए जो मनुष्य को अपने इस आगोश में लील रही है, ये इसका जीता जागता उदाहरण है। तो वही यहाँ पर बताया गया है, इसका कहीं ना कहीं इसका कारण मनुष्य है ना। ये महाजन जो चंपारण के तट तक फैला हुआ था, ना ये कटता और ना ये बाढ़ आती। तो बाढ़ का आने का कारण कहीं ना कहीं इंसान ही है इसका जो है। आ, और माथुर तर्क देते हैं, क्या देते हैं? वसुंधरा भोगी मानव और धर्मांध मानव एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। अभी क्या कहते हैं? वसुंधरा भोगी मानव और धर्मांध मानव ये एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, क्योंकि वसुंधरा भोगी मानव अपने भोग विलास के लिए जंगलों की कटाई कर रहा है, तो धर्मांध मानव पूजा पाठ के सड़ी गली सामग्री को गंगा नदी में प्रवाहित कर उसको दूषित कर रहा है। क्लियर है? मानव भोग विलास में सब कुछ भूल गया है। क्लियर हो गया? भोग विलास में सब कुछ भूल गया है। लोग, आपने देखा होगा तीर्थ स्थलों के अंदर लोग क्या करते हैं, पूजा पाठ की जहाँ जगह होती है या तीर्थ स्थान होते हैं, लोग वहाँ पर अपनी भोग विलासिता के लिए जाते हैं, वहाँ पिकनिक मनाते हैं। कम से कम तीर्थ स्थलों को तो ना छोड़ो। क्लियर है? तीर्थ स्थलों को तो ना छोड़ो, लेकिन मनुष्य ने अपनी जो कुटिल चाल है उससे जो है वहाँ पर भी अब उस चीज़ को प्रभावित किया है। प्रकृति प्रभावित हो रही है, लोग प्रभावित हो रहे हैं। हम अपनी सभ्यता, हम अपनी संस्कृति को छोड़ते हुए जा रहे हैं, हम पाश्चात्य की तरफ चल रहे हैं, पाश्चात्य संस्कृति को अपना रहे हैं। हमारे वेद हैं, रामायण है, महाभारत, गीता, इन सबको हम त्यागते हुए चल रहे हैं। क्लियर है? तो हम भोग विलासिता में हैं, मनुष्य भोग विलास में सब कुछ भूल गया है, उसे सिर्फ और सिर्फ खुद आ, इस भोग विलासिता में सब अपने आप को जो वो कर रहा है वो सही कर रहा है, उसको ऐसा प्रतीत होता है। दूसरी तरफ क्या है कि आपने देखा होगा पूजा पाठ करने के बाद, पूजा पाठ करने के बाद जो सामग्री होती है, जो उस तरीके का आ, उसको क्या करते हैं वो लोग गंगा में बहा देते हैं। आपने देखा होगा किसी का दाह संस्कार हुआ तो आ, दाह संस्कार करने के बाद जो आ, विसर्जन करने के लिए लोग गंगा नदी पर जाते हैं, क्या कहते हैं कि जी श्राद्ध कर रहे हैं, कहीं पर आ, जो आ, क्या बोलते हैं अस्थियाँ जो हैं, अस्थियाँ का वो विसर्जन कर रहे हैं। कहते नहीं है कि भैया गंगा में प्रवाहित करने से उसको मुक्ति मिलेगी। तो ये अपनी अपनी सोच है, अपनी अपनी। तो इंसान आ, जो चला गया वो तो चला गया, लेकिन हम लोग प्रकृति के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। क्लियर है? तो इसमें सबसे ज़्यादा जो दूषित करने वाला, नदियाँ हों, चाहे वो पहाड़ हों, जंगल हों, चाहे वो पवित्र तीर्थ स्थल हों, इन सबको मनुष्य ने अपनी कुटिलताओं से क्या करा है, इनको अपवित्र करने का कार्य किया है। क्लियर है? माथुर मध्ययुगीन समाज की सच्चाई भी बताते हैं कि आक्रमण के कारण या अपनी महत्वाकांक्षा की तृप्ति के लिए जो मुस्लिम शासक हैं इन्होंने अंधाधुंध जंगलों की कटाई की। क्लियर है? व्यक्ति की महत्वाकांक्षा जो है उसके पतन का कारण बनती है। क्लियर? अनेक मुस्लिम शासक हुए हैं। अनेक मुगलों ने क्या किया है, मुस्लिम शासकों ने अपनी महत्वाकांक्षाओं को जिलाए रखने के लिए, महत्वाकांक्षाओं को पनपने के लिए इन्होंने क्या किया है, जंगलों का बेशुमार कटाई करी इन्होंने, अंधाधुंध इन्होंने जंगल काटे। क्लियर है? और इसी तरह यहाँ अनेक संस्कृति आई और यहीं रच बसकर रह गई। बहुत सारे विदेशी आए यहाँ पर और बहुत सारी जातियों के लोग यहाँ आए और वो यहीं रच बस कर रह गए। क्लियर है? आज भी आप जब संस्कृति की तरफ पढ़ोगे तो हिंदुस्तान के अंदर पता ही नहीं कितनी संस्कृतियाँ हैं, कितनी भाषाएं हैं, कितने एक से एक हर 20-30 किलोमीटर पे संस्कृति, सभ्यता, रहन सहन, खान पान, बोली भाषा, है ना, पहनावा, ओढ़ना, हर चीज़ बदल जाती है। क्लियर है? तो अनेक संस्कृतियां हिंदुस्तान आई और वो यहीं रच बस कर रह गई, जैसे मानो यहीं की है। क्लियर है? सभी ने उसका दोहन किया है और ऐसा नहीं है कि किसी एक व्यक्ति ने या एक समाज ने या एक जाति ने, इनमें सभी सम्मिलित हैं। सभी ने मिलकर जो है इस प्राकृतिक चीज़ों को नष्ट करने का काम किया है, जिसका आज परिणाम भोग रहे हो। इस मिली जुली संस्कृति का परिणाम कीमियो प्रक्रिया है और चंपारण के प्रत्येक स्थल पर प्राचीन युग से लेकर आधुनिक युग में गांधी के चंपारण आने तक के पूरा इतिहास को अपने लेखनी के माध्यम से अच्छे बुरे प्रभाव को खंगाला गया है। तब से लेकर और गांधी का चंपारण तब तक के पूरे यात्रा वृत्तांत का यहाँ पर अच्छा क्या है, बुरा क्या है, सभी पहलुओं को यहाँ पर विस्तार पूर्वक रखा है। क्लियर? और इस परिचय के संदर्भ में कहीं भी कला, संस्कृति, उसकी भाषा उनकी आंखों से ओझल नहीं हो पाती। इन सब के बीच जो इनकी संस्कृति है, जो इनकी सभ्यता है, इसको इन्होंने जिलाए रखा है, जिंदा रखा है। क्लियर है? और यही सबसे बड़ी खास बात है। और अंत में गंडक की महिमा का बखान करते हुए कहते हैं, क्या कहते हैं गंडक नदी की महिमा का बखान करते हुए कि o sadanira, ओ चक्रा, ओ नारायणी, ओ महागंडक, युगों से दीनहीन जनता इस विविध नामों में तुझे संबोधित कर रही है। युगों युगों से तुझे इन अनेकानेक नामों से लोग तुझे संबोधित कर रहे हैं। कोई तुझे सदानीरा कह रहा है, कोई तुझे चक्रा कह रहा है, कोई तुझे नारायणी, कोई तुझे महागंडक कह रहा है। ये गंडक गंडक नदी का बखान करते हुए कह रहे हैं। और तेरे पूजन के लिए जिस मंदिर की प्रतिष्ठा हो रही है उसकी नींव बहुत गहरी और मजबूत है, इसे तू ठुकरा नहीं पाएगी। और इसकी गूंज दूर तक, युगों युगों तक, जन्मों जन्मों तक, है ना, पाएगी। क्लियर हो गया? इस तरीके से गंडक नदी का यहाँ पर बखान किया है, गुणगान किया है और उसके आसपास की संस्कृति का, मानव संस्कृति का, मानव सभ्यता का, वहाँ के जीवन यापन का, किस तरीके से लोग रह रहे हैं, क्लियर है, उसका बखान किया है। क्लियर हो गया? चलो आप कुछ प्रश्न और उत्तर बनते हैं इस पाठ से। क्लियर? और ये सब्जेक्टिव प्रश्न है, जैसे कि चंपारण क्षेत्र में बाढ़ की प्रचंडता के बढ़ने के कारण क्या है। क्लियर है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है। चंपारण का जो क्षेत्र है वहाँ पर अक्सर देखा होगा आपने बाढ़ आती है और बाढ़ प्रचंड रूप लेकर आती है। क्लियर है? लोग साल साल भर मेहनत करते हैं अपना घर बनाने के लिए, आ, वहाँ पर जो भी जमा पूंजी होती है वो बाढ़ में सब बहा कर ले जाती है, जिसको कैकेयी का किसके गुस्से की संज्ञा दी है, है ना। कैकेयी जब रूठ कर कोप भवन में जाती हैं और है ना, तो राजा कहते हैं जी बताओ क्या, तो भैया वो अपने गुस्से में ही गुस्से गुस्से में वो सब कुछ तहस नहस कर देती हैं, सब कुछ तबाह कर देती है, जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। ठीक उसी प्रकार इसका यहाँ वर्णन किया गया है। तो इसकी बाढ़ की प्रचंडता यहाँ पर बढ़ने बढ़ने के क्या कारण? तो चंपारण क्षेत्र में बाढ़ का प्रमुख कारण है जंगलों का कटना। बाढ़ क्यों आ रही है? बाढ़ जंगलों के कटने की वजह से आ रही है। और ये जंगल काटे किसने? मनुष्यों ने काटे हैं। क्लियर? अनेक जो मुस्लिम शासक हुए हैं उन्होंने अपनी महत्वाकांक्षा को जिलाने रखने के लिए, जिंदा रखने के लिए, आगे बढ़ने के लिए, शासक के तौर पे अपने आप को स्थापित करने के लिए उन्होंने संपूर्ण जंगलों को नष्ट करने का जो है बीड़ा उठाया और उन्होंने अनेकों अनेक जंगल काटे। उनमें से मुस्लिम शासक भी एक थे। जंगल के वृक्ष जल राशि को अपनी जड़ों में थामे रहते हैं। क्लियर हो गया? जल राशि को अपनी जड़ों में थामे रहते हैं और नदियों को उन्मुक्त नवयौवना बनाने बनने से रोकते हैं। उत्ताल वृक्ष नदी की धाराओं की गति को भी संतुलित करते हैं। क्लियर है? इसका काम करते हैं, संतुलित करने का काम करते हैं। तो जंगलों का बड़ा विशेष महत्व है और जब जंगल ही उजाड़ दोगे तो बाढ़ आना निश्चित है। क्लियर? और यदि जलराशि नदी की सीमाओं से ज़्यादा हो जाती है तब बाढ़ आती है। ये जंगल ही नष्ट नहीं रहेंगे, जब जंगल ही जंगल ही नहीं रहेंगे, जब आप उसको नष्ट कर दोगे तो आप खुद ही अपनी काल का कारण बनोगे। लेकिन जब बीच में उनकी शक्तियों को ललकारने वाले ये गगनचुंबी वन नहीं हों, तब नदियां प्रचंड कालिका रूप धारण कर लेती, तब आती है बाढ़। वृक्ष उस प्रचंडिका को रोकने वाले होते हैं। वृक्षों का काम है उनके गुस्सों को रोकना, है ना, उनकी प्रचंड शक्ति को, है ना, संभाल कर रखना, रोकने का काम करना। आज चंपारण में वृक्ष को काटकर कृषियुक्त समस्त भूमि बना दी गई है। इन वृक्षों को, जंगलों को उजाड़ दिया गया है, कृषि योग्य जो है भूमि बनाने बना दी गई है और अब उन्मुक्त नवयौवना को रोकने वाला कोई नहीं है, इसके रौद्र रूप को रोकने वाला कोई नहीं।
क्लियर है? और इसलिए अपनी ताकत का एहसास कराती है ये <clears throat> बाढ़ जब आती है। लगता है मानो मानव के कर्मों पर अट्टाहास करने के लिए इसे दंड देने के लिए नदी में भयानक बाढ़ आई है। मानो ऐसा कि मानो मनुष्य को, इसका मकसद हो मनुष्य को सबक सिखाना। क्लियर? इसका मनुष्य को इसका सबक सिखाना कि तूने आज प्रकृति के साथ जो खिलवाड़ किया है इसका ये फल सिला तुझे दिया जा रहा है। अगला क्या है? इतिहास की कीमियाई आई प्रक्रिया का क्या आशय है? कीमियाई प्रक्रिया पारे को सोने में बदलने की एक प्रक्रिया होती है। पारे को, पारा जो होता है उसको सोने में बदलने की प्रक्रिया को कीमियाई प्रक्रिया कहा जाता है, जिसमें पारे को कुछ विलेपनों के साथ उच्च तापमान पर गर्म किया जाता है। और लेखक ने पाठ के संदर्भ में कीमियाई प्रक्रिया का यहाँ आशय देते हुए कहा है कि जिस प्रकार पारा दूसरे प्रकार का पदार्थ है और उसे कुछ पदार्थों के संगम से बिल्कुल भिन्न पदार्थ का उद्भव हो जाता है, ठीक उसी तरह सुदूर दक्षिण की संस्कृति और रक्त इस प्रदेश की निधि बनकर एक अन्य संस्कृति का निर्माण कर गए। क्लियर? चलो अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है? धांगड़ शब्द का अर्थ बताना है। धांगड़ शब्द का यहाँ पर क्या अभिप्राय है? तो धांगड़ शब्द का अर्थ होता है ओरांव भाषा में भाड़े का मजदूर। धांगड़ का मतलब क्या होता है? भाड़े का मजदूर, यानी कि किराए पर, है ना, किराए का टट्टू जिसको बोलते हैं, भाड़े का मजदूर, यानी कि धांगड़ एक आदिवासी जाति है। क्लियर हो गया? एक आदिवासी जाति होती है जिसे 18वीं शताब्दी के अंत में नील की खेती के सिलसिले में दक्षिण बिहार के छोटा नागपुर पठार के चंपारण के इलाके में लाया गया था। यानी कि जाति को यहाँ पर किराए के तौर पे, भाड़े के तौर पे, या ये नील की खेती होती है। क्लियर है? आह, खेती के लिए, इसके लिए इस चंपारण के इलाके में लाया गया था इनको, धांगड़ को। और धांगड़ जाति आदिवासी जातियां ओरांव, मुंडा, लोहार इत्यादि के वंशज हैं। ये धांगड़ जाति के लोग हैं, ये उरांव, मुंडा जाति, ओरांव जाति, लोहार आदि के ये वंशज हैं, लेकिन ये अपने आप को आदिवासी नहीं मानते। क्लियर होगा? जिस तरीके से मुंडा अपने आप को आदिवासी मानते हैं, लोहार मानते हैं, लेकिन ये जो धांगड़ हैं ये अपने आप को आदिवासी नहीं मानते। धांगड़ मिश्रित ओरांव भाषा में बात करते हैं और दूसरों के साथ भोजपुरिया मधेसी भाषा में। क्लियर हो गया? बात समझ में आ गई?
अब धांगड़ों का जो सामाजिक जीवन है बेहद उल्लासपूर्ण है, हर्ष से बढ़ा हुआ है, खुशियों से भरा हुआ है। स्त्री पुरुष ढलती शाम के मंद प्रकाश में अत्यंत मनोहारी है ना सामूहिक नृत्य किया करते हैं। क्लियर? अत्यंत उल्लाह उल्लास के साथ यानी कि खुशियां मनाते हैं, जैसे कि मान लो मन के भावों को प्रकट करते हैं। क्लियर है? तो एक अलग तरह का विशेष प्रकार का ये नृत्य होता है, उसको करते हुए ये उल्लास मनाते हैं, खुशियां मनाते हैं, अपने भावों को प्रकट करते हैं। चलो, थारुओं की कला का परिचय पाठ के आधार पर देना है। क्लियर? भाई थारुओं को कला मूलतः उनके दैनिक जीवन का अंग है और जिस पात्र में धान रखा जाता है वह सींक का बनाया गया होता है। क्लियर हो गया? सींक का बनाया जाता है। आपने देखा होगा कहीं कहीं इसको सूप की तरह बोलते हो, सूप बोलते हैं ना, सूप, ठीक उसी प्रकार से होता है। क्लियर होगा? जिसमें धान रखा जाता है। इसमें कई तरह के रंगों तथा डिजाइनों का प्रयोग होता है और सींक की रंग बिरंगी टोकरियों के किनारे सीप की झालर लगाई जाती है। झोपड़ियों में प्रकाश के लिए जो दीपक लगाए जाते हैं उनकी आकृति भी कलापूर्ण होती है। डिजाइनिंग तरीके के डिजाइनिंग दिए होते हैं। शिकारी और किसान के काम के लिए जो पदार्थ मूंज से बनाए जाते हैं उनमें भी सौंदर्य और उपयोगिता का अद्भुत मिश्रण यहाँ पर दिखाई देता है। क्लियर हो गया? तो इस तरीके से आ, अपनी अपनी कलाओं का यहाँ पर सौंदर्यीकरण किया गया है। यहाँ पर आ, कलाओं का अद्भुत नज़ारा पेश किया गया है। लेकिन सबसे मनोहर था नववधू का एक अनोखा अलंकरण जो मात्र आभूषण ही नहीं था। क्लियर? जो नई नई शादी होती है तो अब तो सोने चांदी के आभूषणों से लदी हुई दुल्हनें आती हैं। क्लियर? लेकिन उस वक्त की बात होती है, सबसे अट्रैक्शन जो था वो एक अनोखा नववधू का नववधू का एक तरीके का आप बोल सकते हो, हार बोल सकते हो, है ना। ये मात्र आभूषण ही नहीं था। नववधू जब पहली बार अपने पति के लिए खेत में खाना लेकर जाती तो अपने मस्तक पर एक सुंदर पीड़ा रखती जिससे तीन लटें वेणियों की भांति लटकी रहती थी। क्लियर है? जो कि उसकी सुंदरता में चार चांद लगाया करते थी। पहली बार अपने पति को क्या भोजन यानी खिलाने के लिए जा रही है, खेत पर खाना लेके जा रही है, तो लटें इस तरीके से नजर आ रही हैं जिससे कि क्या है वो आकर्षित करे, है ना, रिझाए, है ना। तो तीन बेड़ियों की भांति लटकी रहती थी और हर लट में धवल सीपों और एक बीज यानी कि विशेष के शब्द सफ़ेद दाने यहाँ पर पिरोए होते थे। इस प्रकार से यहाँ पर इस कला का प्रदर्शन किया जाता था चित्रकारी के माध्यम से और उन लटों के माध्यम से। आ, मोतियों के माध्यम से पीढ़े के ऊपर सींक की कलापूर्ण टोकरी में भोजन रखा होता था और टोकरी को दोनों हाथों से संभाले हुए जब लाज भरी वधू धीरे धीरे खेत की ओर बढ़ती तो सीप की बेड़ियां रजत कंकड़ों की भांति झंझरत उठती थी। जब धीरे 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 वो अपने प्रियतम, अपने पति की तरफ बढ़ती है, क्लियर हो गया, भोजन रखते हुए, भोजन टोकरी जो है, भोजन के जो वो है अपने सर पे रखते हुए, तो वो जो लटे हैं आपस में जब टकरा रही हैं तो अजीब तरीके की एक ध्वनि जो है वो उसमें निकल रही है जो आकर्षित करती है, है ना, उसको रिझाने का काम करती है। तो कुछ विशेष प्रकार की यहाँ पर इस आभूषण का जिक्र किया गया है जो उस जमाने में, उस संस्कृति में नववधु जो है धारण किया करती थी। चलो अगला प्रश्न है, अंग्रेज नील से किसानों पर क्या अत्याचार करते थे? तो उत्तर में क्या लिखेंगे, अंग्रेज नील से किसानों पे बहुत से अत्याचार करते थे। जैसे किसानों ने से जबरदस्ती नील की खेती करवाई जाती थी, किसानों से जबरदस्ती नील की खेती कराई जाती थी और उन्हें कुल भूमि के एक निश्चित भाग पर नील की खेती करने के लिए बाध्य किया जाता था। क्लियर हो गया। ये नील, नीले जो किसान, नीले किसान, नील अंग्रेज जो थे, नीले किसानों पर अत्याचार इस कदर करते थे, लोग परेशान थे और ये विवश किया करते थे, मजबूर किया करते थे। क्लियर है। चलो बाद में इससे मुक्त करने के लिए मोटी रकमें भी ली गई। अगर आप नहीं करना चाहते हो तो भाई आप एक समझौता करो, कंप्रोमाइज करो कि भाई इतने आ, कुछ राशि, मोटी एक रकम ली जाती थी और इसके बदले उनको मुक्त कर दिया जाता था इस खेती से। और इन गोरे ठेकेदारों ने बहुत कम अदायगी में हजारों एकड़ जमीन ले ली, बहुत कम पैसे देकर हजारों एकड़ जमीन जो है वो इन्होंने हत्या ली। क्लियर। और इसके अतिरिक्त किसानों की कई तरह के कर तथा नजराने भी देने पड़ते थे। क्लियर हो गया। इन पर टैक्स लगा दिया, इंग्लिश में बोलते हैं ना टैक्स, तो आप चारों तरफ से बाध्य कर दिए जाते थे। खेत आपका है लेकिन आप अपने मन मुताबिक जो है उसमें पैदावार नहीं कर सकते हो, आपकी ज़मीन है, आपकी जायदाद है, कम पैसे देकर अपने नाम करा लेना। क्लियर है। और आपका, आपके टैक्स के तौर पे जो है अनेक अनेक जो है कर लगा देना कि अगर आप दोगे तो आप कर सकते हो, नहीं दोगे तो फिर आपको इस तरीके का भुगतान करना पड़ेगा, प्रताड़ना सहनी पड़ेगी, दुर्व्यवहार सहना पड़ेगा, पिटाई खानी पड़ेगी, बहुत सारी चीज़ें हैं। क्लियर। अगला, गंगा पर पुल बनाने में अंग्रेजों ने क्यों दिलचस्पी नहीं ली?
तो भाई गंगा पे पुल बनाने में अंग्रेजों ने इसीलिए दिलचस्पी नहीं ली ताकि दक्षिण बिहार के बागी विचारों का असर चंपारण में देर से पहुंचे। दक्षिण बिहार के जो बागी हैं उनके विचारों का असर चंपारण में देर से पहुंचे, क्योंकि भैया अगर यहाँ पर भी अलग जग गई तो फिर धीरे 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 ब्रिटिश का सफाया हो जाएगा, इन अंग्रेजों को यहाँ से है ना खदेड़ दिया जाएगा। इस तरह चंपारण पर बरसों तक ब्रिटिश साम्राज्य की छत्र छाया वाला शासन चलता रहा। इसीलिए चंपारण जो था वो जो ये जो दक्षिणी बिहार था इससे कटा हुआ रहा जब तक ये पुल नहीं बना, और पुल नहीं बनने दिया गया आप कह सकते हो, इसीलिए बन, नहीं बनने दिया गया क्योंकि जब आ, लोगों का आना जाना होगा, विचारों का आना जाना होगा, तो धीरे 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 उधर के लोग जो आज क्रांति कर रहे हैं, जो अपने आप को अपने अधिकारों से लड़ रहे हैं, वो धीरे धीरे उनकी सुगबुगाहट यहाँ तक भी आएगी और यहाँ आएगी तो ये क्रांति यहाँ पर भी फैलेगी, है ना। और इसी वजह से, यही वजह रही कि भाई लंबे समय समय तक जो है ब्रिटिश साम्राज्य ने एक छत्र जो है वो यहाँ पर राज किया चंपारण में। चलो, चंपारण में शिक्षा की व्यवस्था के लिए गांधी जी ने क्या किया? अब गांधी जी का क्या रोल है, गांधी जी का क्या रोल है यहाँ पे? तो गांधी जी ने यहाँ पर जो किया चंपारण में शिक्षा की व्यवस्था के लिए, वो अनेकों काम किए इन्होंने, और उनका विचार था कि ग्रामीण बच्चों की शिक्षा की व्यवस्था किए बिना केवल आर्थिक समस्याओं को सुलझाने से काम नहीं चलेगा। आप अगर सोच रहे हो कि आप आर्थिक रूप से मजबूत हो जाओ, क्लियर है, तो ऐसे काम चलने वाला नहीं है। जब तक गांव के बच्चे शिक्षित नहीं होंगे, क्योंकि शिक्षा कहते नहीं है, अंबेडकर जी ने भी कहा था कि भाई शिक्षा शेरनी का दूध है, और वो शेरनी का दूध है जो जितना पिएगा उतना दहाड़ेगा। तो भाई गांधी जी ने भी ये ज़रूरत महसूस करी कि गांव के जो बच्चे हैं भाई इनके लिए शिक्षा बड़ी ज़रूरी है, शिक्षा बड़ी ज़रूरी है। जब तक ये शिक्षित नहीं होंगे तब तक ये आगे नहीं बढ़ेंगे। केवल और केवल अगर आप सोचो कि आर्थिक समस्याओं से निजात मिल जाए, हम आर्थिक समस्याओं से जूझ रहे हैं, इनसे हमें छुटकारा मिल जाए, तो भाई ऐसे काम चलने वाला नहीं है। शिक्षा बहुत ज़रूरी है इन बच्चों के लिए, और इसके लिए उन्होंने तीन गाँव में आश्रम विद्यालय स्थापित किया। कहाँ? बड़हरवा, ये मधुबन और भितिहरवा। यहाँ पर तीन आश्रम खोले गए। क्लियर है? किसके लिए? एजुकेशन के लिए। क्लियर है? आश्रम विद्यालय खोले गए और वहाँ पर बच्चों से ये कहा गया, बच्चों के पेरेंट्स से ये कहा गया, इस शिक्षा का महत्व समझाया गया कि भाई आइए यहाँ आकर शिक्षा ग्रहण कीजिए। क्लियर है? तो तीन जगह खोले गए और कुछ निष्ठावान कर्ता कर्ताओं को तीन गांव में तैनात कर दिया गया।
बैरवा के विद्यालय में श्री बवन जी गोखले थे और उनकी पत्नी विदुषी अवंतिका बाई गोखले ने चलाया और मधुबन में नर हरिदास पारिख और उनकी पत्नी कस्तूरबा तथा अपने सेक्रेटरी महादेव देसाई को नियुक्त किया और भितिहरवा में वयोवृद्ध डॉक्टर देव और सोपन जी ने चलाया। और बाद में पुंडारिक जी गए, स्वयं कस्तूरबा भितिहरवा आश्रम में रहीं और इन कर्मठ और विद्वान स्वयं सेवकों की देखभाल की। क्लियर है? तो गांधी जी ने अपनी देखरेख में, अपने विश्वास पात्र लोगों के देखरेख में इन विद्यालयों का संचालन किया। लोगों को यहाँ पढ़ने के लिए लाते थे, उनको शिक्षित करने के लिए जो है, क्योंकि जाहिर सी बात है गांधी जी बैरिस्टर थे, बाहर से पढ़कर आए थे, शिक्षा का प्रसार और प्रसार करना अपना परम धर्म समझते थे और इन अनुयायियों ने उनका भरपूर साथ दिया। क्लियर हो गया? चलो आगे, गांधी जी के शिक्षा संबंधी आदर्श क्या थे? अब गांधी जी के शिक्षा संबंधी आदर्शों पर यहाँ प्रकाश डाला गया है। तो गांधी जी शिक्षा का मतलब सुसंस्कृत बनाने और निष्कलुष चरित्र निर्माण समझते थे। क्लियर है? शिक्षा से ही मनुष्य के व्यक्ति का विकास होता है, शिक्षा से ही हमें अच्छी संस्कृति को जानने का मौका मिलता है। क्लियर है? शिक्षा से ही व्यक्ति के चरित्र का निर्माण होता है और अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए आचार्य पद्धति के समर्थक थे। गुरुकुल चला करते थे वहां पे शुरुआत में, पता है। तो आचार्य पद्धति के एक घोर समर्थक थे, अर्थात बच्चे सुसंस्कृत और निष्कलुष चरित्र वाले व्यक्तियों के सानिध्य से ज्ञान प्राप्त करें। उनका मानना था कि व्यक्ति को जो है अच्छे विचारों वाला होना चाहिए। अगर आपका मन अच्छा है, क्लियर है, अगर आपका मन अच्छा है, अगर आपको अच्छी संस्कृति के द्वारा आपका भरण पोषण हुआ है, पाला गया है आपको, तो आप आगे चल के एक अच्छे इंसान बनोगे और चरित्र निर्माण के साथ साथ आप अपने देश के निर्माण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाओगे। क्लियर है? तो किताबी ज्ञान से पहले चरित्र निर्माण, यानी कि व्यक्ति के अंदर एक चरित्र निर्माण का होना अति आवश्यक है, है ना। तो इस तरीके से इन सानिध्यों में ज्ञान प्राप्त करें, इस तरीके से मानते थे। अक्षर ज्ञान को वे इस उद्देश्य की प्राप्ति में विधेय मानते थे। सबसे पहले व्यक्ति का चरित्र निर्माण रखा है, चरित्र निर्माण को फर्स्ट प्रायोरिटी पर रखते थे महात्मा गांधी। चलो, वर्तमान शिक्षा पद्धति को वे खौफनाक और हेय मानते थे। वर्तमान की जो शिक्षा पद्धति थी उस वक्त की, उसको वे खौफनाक मानते थे और हेय मानते थे, क्योंकि शिक्षा का मतलब है बौद्धिक और चारित्रिक विकास। लेकिन यह पद्धति उसे कुंठित करती है और इस पद्धति में बच्चों को पुस्तक रटाया जाता है। उनका मानना है कि वर्तमान में जो शिक्षा पद्धति चल रही है वो लोगों के लिए ठीक नहीं है, क्योंकि वहाँ तो केवल को केवल बच्चों को पुस्तकें रटाई जा रही।
बस पुस्तकें रटाई जा रही हैं ताकि आगे चलकर वे क्लर्क का काम कर सकें, उनका सर्वांगीण विकास से कोई सरोकार नहीं है। लेकिन गांधी जी चरित्र निर्माण को प्रायोरिटी देते थे। क्लियर हो गया? चरित्र निर्माण को फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखते थे। गांधी जी जीविका के लिए नए साधन सीखने के इच्छुक बच्चों के लिए औद्योगिक शिक्षा के पक्षधर थे। बात समझ में आ गई? जीविका के लिए किताबी ज्ञान से ज़्यादा औद्योगिक ज्ञान। क्लियर हो गया? बात समझ में आ गई? तात्पर्य ये नहीं था कि हमारी परंपरागत व्यवसाय में खोट है, वरन ये है कि हम ज्ञान प्राप्त कर उसका उपयोग अपने पेशे और जीवन को परिष्कृत करने में करें। क्लियर हो गया? चलो आगे बढ़ें। पुंडलिक जी कौन थे? तो भाई पुंडलिक जी भितिहरवा आश्रम विद्यालय के शिक्षक थे, भितिहरवा, और गांधी जी ने उन्हें बेलगांव से सन 1917 में बुलाया था और शिक्षा देने और ग्रामीणों के भयारोहण के लिए, जो ग्रामीण जो लोग थे उनके जो बच्चे थे उनको शिक्षा देने के लिए इनको बुलाया गया था। पुंडलिक जी गांधी जी के आदर्शों को सच्चे दिल से मानने वाले बड़े ही निर्भय पुरुष थे। और पहले एक कायदा था कि साहब जब आए तो गृहपति उसके घोड़े की लगाम पकड़े। पहले क्या था, एक कायदा ऐसा होता था कि जैया जब एक साहब जब आए तो गृहपति उसके घोड़े की लगाम पकड़े। और एक दिन एमन साहब जो उस समय बड़े ही अत्याचारी थे, अत्याचारी थे, वो आए तो पुंडलिक जी ने कहा कि नहीं, उसे आना है तो मेरी कक्षा में आए, मैं लगाम पकड़ने नहीं जाऊंगा। क्लियर हो गया भाई, उसको आना है तो मेरी कक्षा में आए, मैं लगाम पकड़ने नहीं जाऊंगा। और पुंडलिक जी ने गांधी जी से सीखी निर्भीकता गांव वालों को दी, यानी कि गांधी जी से जो उन्होंने सीखा था वो उन्होंने गांव वालों को बताया कि निडर रहो, निष्ठुर रहो, क्लियर है, और अपने आत्मसम्मान से कभी समझौता मत करो। बात समझ में आ गई? कभी आत्मसम्मान से समझौता मत करो। और यही निर्भीकता चंपारण अभियान की सबसे बड़ी then है। लोगों से डर खत्म किया। क्लियर? अंग्रेजों के प्रति जो डर था, वो डर को जब तक डर खत्म नहीं होगा तब तक लोग आगे बाहर निकल के नहीं आएंगे। तो डर खत्म करने का है ना, यह अभियान जो था सबसे बड़ी then है। गांधी जी के चंपारण के आंदोलन की किन दो सीखों का उल्लेख लेखक ने किया है और इन सीखों को आज आप कितना उपयोगी मानते हैं, कितना यूजफुल है? तो गांधी जी ने दो सीख हैं, पहली निर्भीकता और दूसरी सत्य का आचरण। पहला है निडरता।
किसी से मत डरो। अगर आप सच्चे हो तभी तो निर्भीक होगे। तो सच्चाई और निर्भीकता गांधी जी की दो सीख हैं। निर्भीकता जीवन का बहुत महत्वपूर्ण आचरण है और जिसके ना होने से पशुता और मनुष्यता में फर्क कठिन हो जाता है। सत्य के लिए निर्भीकता निहायत ही जरूरी है। निर्भीक होने का अर्थ है अपनी सच्ची बात पर अडिग रहना। क्लियर हो गया? अगर आप सच्चे हो तो आप अपनी बात पर टिके रहो। निर्भीक होना और उद्दंड होना ये दोनों ही अलग है। उद्दंडता और निर्भीकता ये दोनों अलग-अलग हैं। उद्दंडता एक निषिद्ध आचरण है, जबकि निर्भीक होना निहायत जरूरी। सत्य का आचरण एक ऐसी चीज है जिससे ना होने पर संसार का अस्तित्व ही संकट में पड़ जाए। ये सत्य ही है, ये सत्य ही है जो इंसान को अपनी बात को आ, कहते नहीं अडिग रहने पर मजबूर करता है। क्लियर? ये सत्य ही है जब व्यक्ति का, का, के चरित्र का निर्माण करता है। ये सत्य ही है जो सामने वाले आपके के सामने वाले की नज़रों में आपको एक अच्छा इंसान बनाता है। क्लियर होगा? इसके बिना तथ्य की जानकारी की कोई बात कहना अफवाह उड़ाना है और विश्वास की नींव सत्य के आचरण पर ही टिकी है। विश्वास की नींव सत्य के आचरण पर ही टिकी है। अगर आप सच्चे हो तो आप पर विश्वास भी करेंगे लोग। तो गांधी जी बिना कोई बात पर के सत्यता की जांच के नहीं कहा करते थे। क्लियर हो गया? पहले क्या करते थे? विश्वास करते थे, कॉन्फिडेंस में लेते थे, तब जाके वो कोई बात करते थे। ये उनके जीवन का सबल था और यही हमारे जीवन का भी होना चाहिए, क्योंकि इसके ना होने से हम मानव कहलाने का गौरव खो देते हैं और हमारा अस्तित्व जो विश्वास की बुनियाद पर खड़ा है समाप्त हो जाना चाहिए। क्लियर है? समाप्त हो जाता है। तो कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। सत्य और अहिंसा के सबसे बड़े कहते हैं पुजारी थे, सबसे बड़े जो हैं इसको आगे की तरफ लेके जाने वाले थे, इस मार्ग पर चलने वाले थे, वो थे महात्मा गांधी। और अपने अंतिम दिनों तक उन्होंने इस मार्ग को नहीं छोड़ा था। चलो, ये पाठ आपके समक्ष कैसे प्रश्न खड़े करता है? तो हमारे जीवन का प्रत्येक क्षण एक प्रश्न, एक समस्या लेकर उपस्थित होता है, है ना। व्यक्ति का जो जीवन है ना, जीवन संघर्ष का नाम है। हर क्षण ऐसा लगेगा आज ये कार्य पूरा हो गया, अगले ही क्षण आपको एक दूसरी चुनौती मिल जाएगी। क्लियर हो गया? एक क्वेश्चन सॉल्व करोगे, दोबारा आपके सामने दूसरा प्रश्न सामने आ जाएगा। तो प्रत्येक क्षण एक प्रश्न और एक समस्या लेकर उपस्थित होता है और उसमें अपने जीवन के घटनाक्रमों से अनेक बातों को सीखने तथा समझने का अवसर मिलता है।
क्लियर हो गया? ऐसे अनेक प्रश्न हमारे इर्द गिर्द मंडराते रहते हैं जिनसे निपटने के लिए अनर्थक तथा सार्थक प्रयास अपेक्षित हैं तथा इस दिशा में हमारा व्यावहारिक ज्ञान सहायक होता है। क्लियर? और ये जो प्रस्तुत पाठ है, इस पाठ में हमारे समक्ष इसी प्रकार के कतिपय प्रश्न उपस्थित हुए हैं। और पहली समस्या ये है कि हमारे अनुत्तरदायित्व रवैये से वनों का निरंतर विनाश किया जा रहा है। क्लियर है? आज एक व्यक्ति अपनी ज़रूरतों के लिए वनों को काटने में लगा पड़ा है। आज कागज़ का प्रयोग कर रहे हैं हम, कागज़ का प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन कागज़ के प्रयोग के लिए हम कितने सारे वनों को उजाड़ देते हैं। बात समझ रहे हो? इसके लिए कौन जरूरी उत्तरदायित्व है? उत्तरदायी है मनुष्य। क्लियर है? तो वनों को निरंतर विनाश कर रहे हैं हम लोग। चंपारण की सस्य श्यामला भूमि को हरे भरे वनों में आच्छादित था, वहाँ एक लंबे अरसे से वृक्षों का काटना जारी है और उसने हमारे पर्यावरण को तो प्रभावित किया ही है, हमारी नदियों में वर्षा काल में अप्रत्याशित बाढ़ एवं तबाही का दृश्य प्रस्तुत किया है। जहाँ हर साल बाढ़ आती है और तबाही मचाती है और जो लोग साल भर से मेहनत करते हैं, आ, अपना जमा पूंजी जो होता है उनका, वो सब बहा के ले जाती है। धन और जन दोनों की हानि करती है। वृक्षों के क्षरण से उनके तटों में जल अवरोध की क्षमता का ह्रास है और वनों का विनाश कर कृषि योग्य भूमि बनाने, भवन, कल कारखाने एवं उद्योगों की स्थापना करने से इन सारी विविधाओं का सामना करना पड़ रहा है। ये जो भूकंप के झटके आ रहे हैं, ये जो बाढ़ आ रही है, ये जो प्रलय हो रही है, सुनामी आ रही है, इन सब के पीछे कहीं ना कहीं मानवीय कारण है, मानव ही है इनके पीछे। क्लियर? अनेक बिजली परियोजनाओं के ना, नाम पर अनेक अनेक जो है इसका वृक्षों, बांधों को, पानी को इकट्ठा कर करके सोच के देखिए, जब हम ये सब कर रहे हैं तो, तो इसका विपदाएं तो आएंगी आएंगी। वृक्षों की घटती संख्या तथा धरती की हरियाली में निरंतर ह्रास से वर्षा की मात्रा भी काफ़ी घट गई है। आज पहले जैसी वर्षा नहीं होती है। सूखा, कई शहर तो सूखाग्रस्त घोषित हो गए हैं। क्लियर है? चलो, इस पार्ट में चंपारण में प्रभावित होने वाली नदियां गंडक, पंडई, बसान, सिकराना आदि नदियां किसी जमाने में वनश्री के ढके वक्ष स्थल में किलकारी किलकारती रहती थी। क्लियर? और अब विलाप करती हैं कि निर्वस्त हो गई हैं और इससे अनेकों समस्याओं ने जन्म लिया है। नदियों का कटाव, अप्रत्याशित विभत्स बाढ़ की विनाश लीला, पर्यावरण प्रदूषण, अनियमितता तथा कम मात्रा में वर्षा का होना आदि। इसके पीछे मनुष्य का मनुष्य का हाथ। हमें इन समस्याओं से निदान हेतु वनों की कटाई पर तत्काल रोक तथा वृक्षारोपण करना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा पर्यावरण को बनाए रखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वृक्षारोपण करना चाहिए। क्लियर है? और इन नदियों का, नदियों के आसपास के जो वन हैं भाई, इनको ज़्यादा से ज़्यादा हमें इन वनों की कटाई रोकनी पड़ेगी। सौभाग्य से गंडक घाटी योजना के अंतर्गत सरकार द्वारा नहरों का निर्माण कर गंडक को दुर्व्यवस्था से मुक्त दिलाने का प्रयास तो किया गया है। इसी प्रकार अनेक योजनाएं हमें अन्य नदियों के साथ भी अपेक्षित है। क्लियर हो गया? चलो अगला है, अर्थ को स्पष्ट करना है। तो वसुंधरा भोगी मानव और धर्मांध मानव एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। तो उत्तर में क्या लिखेंगे कि तो भाई प्रस्तुत पंक्तियां जगदीश चंद्र माथुर ने मनुष्य की पार्श्विक प्रवृत्ति, यानी कि पार्श्विक प्रवृत्ति क्या है, पशुता वाली निशानी है, पशु के समान आचरण करने वाला व्यवहार बताया है। तो मनुष्य की पार्श्विक प्रवृत्ति एवं दूषित मानसिकता का वर्णन किया गया। एक तरफ मनुष्य जंगल काट रहा है, खेतों को, पशु पक्षियों आदि को नष्ट कर रहा है और नदियों को बांध बनाकर उसे नष्ट कर रहा है, तो दूसरी ओर धर्मांध मानव गंगा को मैया कहता है, पर अपने घर की नाली, कूड़ा करकट, पूजन सामग्री जो प्रदूषित हो चुकी है उसको क्या गंगा नदी में प्रभावित कर रहा है। क्लियर है? और इस प्रकार दोनों इस प्रकृति को नष्ट करने में लगे हुए हैं। इसीलिए कहा जाता है कि वसुंधरा भोगी मानव और धर्मांध मानव एक ही सिक्के के दो पहलू बताए गए। दूसरा, कैसी है चंपारण की भूमि, मानव विस्मृति के हाथों अपनी बड़ी से बड़ी निधियों को सौंपने के लिए प्रस्तुत है। चंपारण की एक गौरवशाली भूमि महान है। यहाँ अनेक आक्रमणकारी तथा बाहरी व्यक्ति आए, उन्होंने या तो इस पावन भूमि को क्षति पहुंचाई या आकर यहाँ पर बस गए, किंतु धन्य है इसकी सहनशीलता और इसकी उदारता। इसने इन सबको भुला दिया, क्षमा कर दिया। ऐसा प्रतीत होता है कि इसने विस्मृति के हाथों अपनी बड़ी से बड़ी निधियों को सौंप दिया। इससे किसी प्रकार का प्रतिकार नहीं है, इसके अंदर बदला लेने की भावना नहीं है। स्वयं को उन आताइयों के हाथों समर्पित कर दिया, उन्हें अपनी निधियों से समृद्ध किया। अगला प्रश्न है, लेखक ने पाठ में विभिन्न जाति के लोगों के विभिन्न स्थानों से आकर चंपारण और उसके आसपास बसने का जिक्र किया है। वे कहाँ कहाँ से और किस लिए वहाँ आकर बसे? तो चंपारण में विभिन्न जाति के लोग समय समय पर भिन्न भिन्न स्थानों से आकर बस गए। पहले वह यहाँ कर्णाट वंश के लोग आए और ये दक्षिण से थे। यहाँ आकर इस प्रदेश के रक्त और निधि बने। कर्णाट वंश के लोग मिथिला और नेपाल विजय के लिए आए थे। थारू और धांगड़ जातियाँ यहाँ आजीविका की खोज में आई थीं और यहाँ धांगड़ों को गोरे अंग्रेज और रामनगर के तत्कालीन राजा नील की खेती के लिए लाए थे। और दक्षिण बिहार के गया जिले में मुबैड लोग भी इसी तरह नील की खेती के लिए हिमालय की तलहटी में लाए गए। संभवतः ये मुसहर वर्ग के अंग हैं। राजकुल वंश के वंशज आक्रमणकारियों ने त्रस्त होकर यहाँ आए और उर्वरा भूमि से संपदा प्राप्त करने के लिए पछाई जमींदार और गोरे साहब ब्रिटिश साम्राज्य के कोने में वैभवशाली साम्राज्य स्थापित करने के लिए आए। यहाँ पूर्वी बंगाल के शरणार्थी भी त्रस्त होकर यहाँ आए। यहाँ के अशोक स्तंभ स्पष्ट तौर पर बताते हैं यहाँ कभी भी मौर्य साम्राज्य का शासक रहा था।
तो अनेक लोग जो हैं वो यहाँ पर आए, ऐसा प्रतीत होता है, ऐसा प्रमाण मिलता है कि यहाँ भारत के बाहर से लोग आए, अपनी संस्कृति, अपनी सभ्यता, और वो यहीं पर बस रच बस कर रह गए। क्लियर हो गया? चलो अगला है, नीले गोरों और गांधी जी से जुड़े प्रसंगों को अपने शब्दों में लिखना है। तो चंपारण में रैतों और किसानों पर नीले गोरों का अत्याचार चरमोत्कर्ष पर था। ये नीले गोरे उसके साथ पशुवत व्यवहार किया करते थे, जैसे पशु तो पशु के साथ व्यवहार किया करते हैं। पूरे चंपारण पर उन दिनों उनका साम्राज्य था। जिस रास्ते पर नीले साहब की सवारी जाती थी उस पर हिंदुस्तानी अपने जानवर नहीं ले जा सकते थे। यदि किसी रैयत के यहाँ उत्सव या शादी विवाह होते तो साहब के यहाँ नजराना भेजना पड़ता था। नजगा नजराने की पेशगी अदायगी की जाती थी। यहाँ तक कि साहब के बीमार पड़ने पर उनके इलाज के लिए भी रैयतों से वसूली होती। अमोलवा कोठी के साहब ऐमन का भीषण आतंक चंपारण में व्याप्त था। किसी भी रैयत की झोपड़ी में आग लगा देना, किसी को जेल में ठूंस देना उनका रोज का काम बन गया था। किसी को भी उठा लेना। तत्कालीन शासन नीले गोरों के हाथ का पुतला था और उनके प्रभाव का प्रमाण गंगा नदी पर पुल का नहीं बनना था, क्योंकि वे नहीं चाहते थे कि दक्षिण बिहार के बागी विचारों का असर चंपारण में जल्दी से पहुंचे, और इसीलिए उन्होंने कई सालों तक, कई वर्षों तक चंपारण पर राज किया। महात्मा गांधी के कदम चंपारण की धरती पर सन 1917 में पड़े। क्लियर हो गया? अप्रैल माह में पहले पहले पड़े और गांधी जी चंपारण की रैयत को भय और अत्याचार के चंगुल से बचाने के लिए वहां के कुछ स्थानीय व्यक्तियों के आग्रह पर यहाँ पर आए थे। उन्होंने गांधी जी से आग्रह किया था, आप यहाँ आइए, यहाँ पर भय का वातावरण है, यहाँ पर आ, लोगों के साथ पशुता का व्यवहार किया जाता है, आप हमें इससे निजात दिलाइए। तो उन व्यक्तियों के प्रमुख सर्वश्री रामदयाल सिंह, हरवंश सहाय, रामनवमी प्रसाद, राजकुमार शुक्ल आदि थे। और ये राजकुमार शुक्ल की मृत्यु सन 1930 के आसपास हो गई। महात्मा गांधी ने वहाँ की ग्रामीण जनता की सामाजिक व्यवस्था के सुधार का कार्य किया। उन्होंने ग्रामीण बच्चों की शिक्षा की व्यवस्था करने का निश्चय किया और इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए उन्होंने तीन ग्रामीण विद्यालयों की स्थापना की, बड़हरवा, मधुबन और भितरवा। तीनों विद्यालयों में गुजरात, महाराष्ट्र से कार्यकर्ता विद्यालय संचालन के लिए आए और इनमें श्री बब्बन जी गोखले, अवंतिका बाई गोखले, देवदास गांधी, नरहरिदास पारिख तथा गांधी जी के सेक्रेटरी से महादेव देसाई थे। महात्मा गांधी, कस्तूरबा गांधी तथा कृपलानी जी भी वहाँ कुछ दिनों तक रहे।
चलो अगला है, चौर और मन किसे कहते हैं और वे कैसे बने और उनमें अंतर क्या है। तो चंपारण में गंडक घाटी के दोनों ओर विभिन्न आकृतियों के ताल दिख पड़ते हैं और ये कहीं उथले तो कहीं गहरे हैं। सभी प्राय टेढ़े मेढ़े किंतु शुभ्र एवं निर्मल जल से पूर्ण हैं और इन तालों को चौर और मन कहते हैं। चौर उथले ताल होते हैं जिनमें पानी जाड़ों और गर्मियों में कम हो जाता है और इनके द्वारा खेती भी होती है। मन विशाल और गहरे ताल हैं। मन शब्द मानस का अपभ्रंश है। ये मन और चौर मानव गंडक के उच्छृंखल नर्तन के समय बिखरे हुए आभूषण हैं। जब बाह ली है तो टंटों की उल्लंघन कर नदी दूसरा पथ पकड़ लेती है। क्लियर? पुराने पथ पर रह जाते हैं। और ये चौर और मन जिनकी गहराई तल को स्पर्श कर धरती के हृदय से स्रोत को फोड़ लाई। अगला है, कपिलवस्तु से मगध के जंगलों तक की यात्रा बुद्ध ने किस मार्ग से की थी? तो लौरिया नंदनगढ़ से एक नदी रामपुरवा और भितरवा होते हुए उत्तर में नेपाल के लिए भिखना धोरी तक जाती है। उस नदी का नाम है पैंग पैंड। और इसी के सहारे भगवान बुद्ध ने कपिल से मगध तक की यात्रा की थी। लौरिया नंदनगढ़ में सम्राट अशोक द्वारा बनवाया हुआ कलापूर्ण स्तंभ है। क्लियर हो गया? तो प्रश्नों की समाप्ति हो गई। तो हमने जीवन परिचय पढ़ा, आ पाठ का सारांश पढ़ा, कुछ प्रश्न उत्तर हमने देखे और इसी के साथ आ, इस पाठ की वजह समाप्ति करते हैं। मिलते हैं अगले अध्याय में एक नई एनर्जी के साथ, एक नए अध्याय के साथ। तब तक भाई हमें दो इजाज़त और आप बने रहो Doubtnut के साथ। नमस्कार, जय हिंद।